सुप्रभाद बच्चों, हम्धी क्लास में आज हम रिवीजन में पार्ट एक उठो लाल यह हमने कर लिया है आज हम फिर से ही कविता को पुनहां याद करेंगे दिया आपने याद नहीं की है तो फिर से इसको वीडियो को धान से देखेंगे और कि कविता को याद करेंगे उठो लाल अब आखे खोलो, उठो लाल अखे खोलो, पानी लाई हूं मूध होलो, वीडिरा कमल लल फूले, उनके उपर भौरे जूले, चिडिया चख, चिडिया चख, उठी पेडो पर, बहने लगी अतिसुन्दर, बहने लगी हवा अतिसुन्दर, भोर उई सूरज उपाया, दम में हुई सुनहरी काया, आसमान में लाली च्छाई, ठेंडी हवा बही सुखदाई, नन्ही नन्ही किरने आई, फूल खिले कलिया मुस्काई, इतना सुन्दर समय नखो, मेरे प्यारे अब मत सो, तो इस कविता से हमने क्या सीखा है, मैंने आपको पहले भी बताया था, एक एक पंती बताई थी मैंने आपको, उठो लाल, बच्चो उड़ जाओ, सुबह हो गई है, मूँ धोलो, कलिया खिल गई है, चिडिया पेडों पर चहक रही है, फेंडी हवा बह रही है, सूरज उग गया है, नम में सुनहरी, सुनहर नब सुनहरा हो गया है, आसमान में लाली च्छाई है, ननी ननी छोटी छोटी किर्णे, निकलाई ये कलिया खिल गई है, तो इतना सुन्दर समय है, इसको मत को ये हमने इस कविता में सीखा है, तो आप आठ गेचे पंक्तियां तो आपको अनिवार रुप से याद करना ही है, उठोला आखे खोलो, पानी लाई हुम्मोध होलो, बीती रात कमल गल फूले, उनके उपर भौरे जूले, चिडिया चे उठी पेडो पर, बहन लगी अती, बहन लगी हवाती सुन्दर, एक बार पुन्हामिन के प्रेशुत्तर देखेंगे, चिडिया कहां चहक रही है, तो चिडिया कहां चहक रही है, चिडिया पेडो पर चहक रही है, सूरज उढ़ने पर आस्मान का रंग कैसा हो गया है सूरज उढ़ने पर आस्मान का रंग लाल हो गया है कैसा हो गया है लाल हो गया है आप देखिए बच्चों प्रश्ण तीन सुभा का वर्णन अपने शब्दों में कीजिए सुबह कवर्णन अपने शब्दों में की ये वाला प्रशन के वाल आपको पोरली यादर करना है सुबह आस्मान में लाली मा छाई रहती है पक्षी चहगते हैं कलिया मुस्काती एवां फूल खिलते हैं ठीक है फिर देखिए शब्दों के अर्थ जहगना मिंस बोलना सुख दाई मिंस सुख देने वाली नब आकाश लाल मतलब बेटा उत्र कमल दर मतलब फूल के कमल के फूलों के भुच्छे अब आपको वाक्य बनाना है जिसे पानी पानी का वाक्य आप कैसे बनाएंगे कुछ कुछ भी बना सकते हैं मुझे पानी पीना है कि आस्मान पर वाक्य बनाना है आस्मान में बादल है फूल यहाँ फूल सुन्दर है आप चाहें तो कुछ और वाक्य भी बना सकते हैं सुन्दर यहाँ फूल सुन्दर है दो बच्चों आपको ये नीडियो ध्यान से देखना है और ये प्रश्वत्तर भी याद करना है आपको एक और रफ कॉपी में आपको ये लिख लिख कर याद करना है